घरेलू उत्पादन में गिरावट आने, मंडियों में माल की आपूर्ति कम होने तथा कीमत ऊंची रहने से आम लोगों को हो रही कठिनाई को देखते हुए सरकार ने देसी चना के आयात को अक्टूबर 2024 तक के लिए शुल्क मुक्त कर दिया है, जबकि पहले इस पर छियासठ प्रतिशत का भारी भरकम आयात शुल्क लगा हुआ था। वैसे अल्प विकसित या अविकसित देशों से चना के आयात पर शुल्क से छूट दी जा रही थी। उपलब्ध आंकड़ों के अनुसार मई 2024 में ऑस्ट्रेलिया से एक हज़ार चार सौ चौवन टन, इथोपिया से तीन सौ चौरासी टन, म्यांमार से दो सौ पैंसठ टन तथा तंजानिया से 108 टन सहित कुल 2211 टन चना का आयात हुआ। इसमें से 1000 टन का आयात कांडला बंदरगाह पर, छह सौ पचानवे टन का आयात मुंद्रा बंदरगाह पर तथा दो सौ पैंसठ टन का आयात चेन्नई बंदरगाह पर किया गया, जबकि जेएनपीटी मुंबई पर 155 टन तथा तूतीकोरिन बंदरगाह पर छियानवे टन चना मंगाया गया। इससे पूर्व अप्रैल 2024 में एक हज़ार दो सौ सत्तावन टन चना मंगाया गया था। इस तरह चालू वित्त वर्ष के शुरुआती दो महीने में कुल तीन हज़ार चार सौ उनहत्तर टन चना का आयात हुआ, जो पिछले साल की समान अवधि के आयात पाँच सौ बयासी टन तथा वर्ष 2022 के इन्हीं दो महीनों के आयात 2348 टन से ज्यादा रहा। वित्त वर्ष 2023 से 24 की पूरी अवधि अप्रैल से मार्च के दौरान देश में कुल करीब एक दशमलव छह चार लाख टन देसी चना का आयात किया गया था। Bureau report, Market Times TV.